StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. US profit from the Marshall Plan. Welcome to study IQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद यूरोप के अधिकांश देशों की इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल कंडीशन बहुत खराब हो चुकी थी। एक अनुमान के मुताबिक इस युद्ध में पाँच करोड़ से ज्यादा लोग मारे गए थे और लाखों लोग रेफ्यूजी कैंप्स में खराब हालातों में रह रहे थे। एरियल बॉम्बिंग के चलते यूरोप के industrial complex, transportation infrastructure, ports और मर्चेंट शिप्स पूरी तरह से नष्ट हो चुके थे। ऐसे में अमेरिका ने युद्ध के तुरंत बाद ही वेस्टर्न यूरोप के देशों के इकोनॉमिक रिकंस्ट्रक्शन और सोवियत रूस के यूरोप में बढ़ते इन्फ्लुएंस को रोकने के लिए यूनाइटेड नेशंस के जरिए मानवीय सहायता पहुंचाना शुरू कर दिया। परंतु 1946 तक अमेरिकी राष्ट्रपति हैरी एस ट्रूमन को लगने लगा था कि इस तरह वो यूरोप में सोवियत रूस के बढ़ते खतरे को नहीं रोक पाएँगे। इस खतरे से निपटने के लिए उन्होंने ट्रूमन डॉक्ट्रिन की घोषणा की। ट्रूमन डॉक्ट्रिन के अंतर्गत अमेरिका ने डेमोक्रेटिक कंट्रीज को अथॉरिटेरियन फोर्सेस के खिलाफ political, military and economic assistance देने का वादा किया। इसी डॉक्ट्रिन के तहत युद्ध से बर्बाद हो चुके यूरोपियन कंट्रीज के लिए यूरोपियन रिकवरी प्रोग्राम लाया गया, जिसे Marshall Plan के नाम से भी जाना जाता है। Marshall Plan को अमेरिका के सबसे सफल यूएस एड प्रोग्राम्स में से एक माना जाता है। इसके तहत वेस्टर्न यूरोप के 18 देशों को इकोनॉमिक रिकंस्ट्रक्शन के लिए यूएस एड प्रदान की गई। इस प्लान के तहत 1948 से 1951 के बीच लगभग 13 बिलियन डॉलर की सहायता दी गई। इससे वेस्टर्न यूरोप की इकोनॉमिक कंडीशन में सुधार हुआ और यूरोपीय देश फिर से अपने पैरों पर खड़े होने लगे। इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में वृद्धि, करेंसी के स्टेबल होने और रोजगार के अवसरों में वृद्धि होने से इन देशों में चल रहे सोशलिस्ट मूवमेंट की तरफ लोगों का रुझान कम होने लगा, जिसके परिणाम स्वरूप न सिर्फ वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आई, बल्कि यूरोपियन इकोनॉमी के इंटीग्रेशन से इन देशों को एक कॉमन और फ्री मार्केट डेवलप करने में भी मदद मिली। अब यहाँ सवाल यह उठता है कि Marshall Plan से क्या सिर्फ यूरोपियन कंट्रीज को ही लाभ हुआ या फिर इससे अमेरिका को भी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली फायदा हुआ? आज हम यही जानने का प्रयास करेंगे कि Marshall Plan ने किस प्रकार अमेरिकन इंटरेस्ट को वरीयता दी और लॉन्ग टर्म में इस प्लान से सर्वाधिक लाभ अमेरिका को ही कैसे हुआ। तो आइए बिना देर किए हुए सबसे पहले Marshall Plan के सेलिएंट फीचर्स को विस्तार से समझते हैं, जिससे हमें यह समझने में सुविधा होगी कि किस प्रकार यह अमेरिका के लिए फायदेमंद रहा। What is Marshall Plan?
अमेरिकी विदेश मंत्री जॉर्ज सी मार्शल के नाम पर इस योजना का नाम Marshall Plan रखा गया था। जॉर्ज सी मार्शल ने इस योजना की रूपरेखा पहली बार 1947 में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में एक लेक्चर के दौरान प्रस्तुत की थी। इस योजना का मुख्य उद्देश्य यूरोप के युद्ध के कारण क्षतिग्रस्त शहरों, इंडस्ट्रीज और बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर का रिकंस्ट्रक्शन करना, यूरोपीय देशों के बीच ट्रेड बैरियर्स को दूर करना और वेस्टर्न यूरोप के देशों पर सोवियत रूस के बढ़ते हुए प्रभाव को रोकना था। इस योजना के तहत 1948 से 1951 के मध्य 18 यूरोपियन कंट्रीज को लगभग 13 बिलियन डॉलर्स की मदद दी गई थी। Marshall Plan के तहत अमेरिका ने इकोनॉमिक कोऑपरेशन एडमिनिस्ट्रेशन ईसीए नामक एक रेगुलेटरी बॉडी का गठन किया था। ईसीए Marshall Plan के अंतर्गत दिए जाने वाले फंड्स की सख्ती से निगरानी करती थी। ईसीए के ऑफिसर्स यूरोप के विभिन्न देशों में नियुक्त किए गए थे, जो यूरोपीय देशों की प्रायोरिटी के हिसाब से फंड्स को डायरेक्ट और अप्रूवल प्रदान किया करते थे। इस प्लान को इस तरह से डिजाइन किया गया था कि वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज के बीच इकोनॉमिक इंटीग्रेशन को बढ़ावा मिले। इसके लिए यूरोपियन कंट्रीज द्वारा organisation for European economic cooperation OEEC नामक संस्था की स्थापना की गई, जो प्रोग्राम के की कंपोनेंट को लागू करने और ट्रेड बैरियर्स को कम करने के लिए एक नोडल एजेंसी के रूप में कार्य करती थी। Marshall Plan से डेवलपमेंट के लिए फंड लेने पर यूरोपीय देशों को अपनी इकोनॉमिक पॉलिसीज में चेंज करने के लिए सहमति देनी पड़ती थी, जैसे रॉ मटेरियल और मैन्युफैक्चर्ड गुड्स उन्हें अमेरिकी सप्लायर से ही खरीदने पड़ते थे। ईसीए यूरोपियन इंडस्ट्रीज को प्रोडक्टिविटी बढ़ाने और मैनेजमेंट को बेहतर बनाने के तरीकों के बारे में भी जानकारी प्रदान करती थी। इस प्रोग्राम के माध्यम से 1951 तक यूरोपियन इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में 55% और एग्रीकल्चर प्रोडक्शन में 37% तक की वृद्धि हुई। यूरोपियन इकोनॉमी के रिकंस्ट्रक्शन में Marshall Plan के महत्वपूर्ण योगदान को देखते हुए जॉर्ज सी मार्शल को 1953 में नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया था। आइए अब हम देखते हैं कि Marshall Plan से अमेरिका को क्या लाभ हुए। प्रॉफिट फॉर द यूएस। बीसवीं सदी के प्रारंभ में ही अमेरिका विश्व की एक प्रमुख इंडस्ट्रियल कंट्री के रूप में उभर चुका था और इंटरनेशनल ट्रेड में फ्री मार्केट एक्सेस और ट्रेड रिलेटेड बैरियर्स को खत्म करने की डिमांड कर रहा था। परंतु इस समय उसकी नीति यूरोपीय मामलों में टांग न अड़ाने की थी, लेकिन अंत में उसे दोनों वर्ल्ड वॉर्स में इंटरफियर करने के लिए मजबूर होना पड़ा था। दोनों वर्ल्ड वॉर्स के दौरान अमेरिका ने यूरोपीय देशों को न सिर्फ military equipment, arms and ammunition, machinery और फूड सप्लाई किया था, बल्कि भारी मात्रा में लोन भी दिया था, जिसे इन देशों को चुकाना था। परंतु युद्धों के कारण यूरोपीय देशों की इकोनॉमी पूरी तरह से बर्बाद हो गई थी। ऐसे में ये देश इन लोन्स को चुकाने में सक्षम नहीं थे।
इस प्रकार सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जब European based old world order बिखर गया तो अमेरिका को अपने जियोपॉलिटिकल इंटरेस्ट फुलफिल करने और एक नया वर्ल्ड ऑर्डर बनाने का सुनहरा अवसर मिल गया। आइए अब हम जानने की कोशिश करते हैं कि Marshall Plan ने किस तरह अमेरिका को नया वर्ल्ड ऑर्डर बनाने में हेल्प की। Soviet containment and formation of NATO. इस योजना के जरिए अमेरिका यूरोप में सोशलिस्ट आइडियोलॉजी और सोवियत रूस के बढ़ते हुए प्रभाव को भी कम करना चाहता था। वास्तव में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद पॉलिटिकल आइडियोलॉजी के बेसिस पर यूरोप दो भागों में बंट गया था। ईस्टर्न ब्लॉक में सोवियत रूस और उसके सैटेलाइट कंट्रीज जैसे East Germany, Belarus, Ukraine, Poland, Hungary और चेकोस्लोवाकिया आदि आते थे। और वेस्टर्न ब्लॉक में West Germany, United Kingdom, France, Belgium, Italy, Sweden, Norway, Finland, Austria, Spain, Portugal, Luxembourg और तुर्की आदि देश सम्मिलित थे। एक ओर जहां सोवियत रूस के नेतृत्व में ईस्टर्न ब्लॉक के देश सोशलिस्ट आइडियोलॉजी का प्रतिनिधित्व करते थे, वहीं अमेरिका के नेतृत्व में वेस्टर्न ब्लॉक की कंट्रीज कैपिटलिस्ट आइडियोलॉजी का प्रतिनिधित्व करती थी। यूरोप के इन दो ब्लॉक्स में विभाजित हो जाने से अमेरिका और सोवियत रूस के बीच कोल्ड वॉर की सिचुएशन पैदा हो गई थी, जिसके कभी भी वास्तविक संघर्ष में तब्दील होने की आशंका बनी रहती थी। Marshall Plan के माध्यम से सबसे पहले ग्रीस और टर्की को फंड उपलब्ध कराए गए थे। ये दोनों देश सोवियत रूस के कम्युनिस्ट ब्लॉक के नजदीक स्थित थे और इन दोनों की पॉलिटिकल सिचुएशन बहुत खराब थी। ऐसे में अमेरिका को लगता था कि इन देशों में भी कम्युनिस्ट सपोर्टर्स द्वारा तख्ता पलट किया जा सकता है। यदि ये दोनों देश सोवियत रूस के इन्फ्लुएंस में आ जाते तो सोवियत रूस की सीधी पहुंच मेडिटेरेनियन सी तक हो जाती, जिससे वेस्टर्न यूरोप को गल्फ से होने वाली ऑयल सप्लाई के ब्लॉक हो जाने का खतरा मंडराने लगता। ऐसे में अमेरिका इन देशों में सोवियत रूस का इन्फ्लुएंस बढ़ने का रिस्क नहीं ले सकता था। Marshall Plan के साथ ही अमेरिका के नेतृत्व में यूरोप की कलेक्टिव सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए North Atlantic Treaty Organization NATO का गठन किया गया। इस प्रकार Marshall Plan द्वारा यूरोपियन कंट्रीज के इकोनॉमिक रिकंस्ट्रक्शन और नेटो के गठन के जरिए अमेरिका ने सोवियत रूस का वेस्टर्न यूरोप की ओर विस्तार रोक दिया। आइए अब ये जानने का प्रयास करते हैं कि Marshall Plan ने किस प्रकार अमेरिकी कंपनियों को लाभ पहुंचाया। Profit for American companies. Marshall Plan के तहत यूरोपीय देशों को अपनी जरूरत का रॉ मटेरियल और मैन्युफैक्चर्ड गुड्स अमेरिका से ही खरीदना पड़ता था, जिसके चलते अमेरिकी कंपनियों को यूरोपीय बाजारों का एक्सेस मिला। इससे पहले यूरोपियन कंट्रीज ने अपने बाजारों में फॉरेन गुड्स के इंपोर्ट के ऊपर हैवी टैरिफ इंपोज कर रखे थे।
परंतु सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद उन्हें अपनी प्रोटेक्शनिस्ट इकोनॉमिक पॉलिसीज छोड़नी पड़ी। इसका लाभ अमेरिका और यूरोपियन कंट्रीज दोनों को हुआ। अमेरिकी कंपनियों ने यूरोप को मशीनरी, फूड, रॉ मटेरियल का एक्सपोर्ट किया, तो दूसरी ओर यूरोपियन प्रोडक्ट्स का अमेरिकी मार्केट में प्रमोशन करने के लिए ट्रेड फेयर लगाए गए, जिसके परिणाम स्वरूप यूरोपियन प्रोडक्ट्स के एक्सपोर्ट में भी वृद्धि हुई। इस तरह से यूरोप और अमेरिका एक दूसरे से लॉजिस्टिक सप्लाई चेन के जरिए जुड़ गए। 1948 में Marshall Plan के प्रारंभ होने के बाद यूरोप और अमेरिका के बीच किस तरह फ्री ट्रेड को बढ़ावा मिला, आइए देखते हैं। Encouragement of free trade. European countries के इकोनॉमिक रिकंस्ट्रक्शन के बहाने अमेरिका को न सिर्फ यूरोप के मार्केट का एक्सेस मिला, बल्कि उसने वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज के इकोनॉमिक इंटीग्रेशन को प्रमोट कर यूरोप में होने वाले संघर्षों की संभावना को भी बहुत हद तक कम कर दिया। आगे चलकर इकोनॉमिक इंटीग्रेशन से मिलने वाले लाभ को देखकर वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज ने यूरोपियन यूनियन का गठन किया। इसके अलावा उसने यूरोपीय देशों पर कॉलोनीज को आजाद करने का भी दबाव बनाया। आर्थिक रूप से जर्जर यूरोपीय देश वैसे भी लंबे समय तक अपनी कॉलोनीज पर नियंत्रण बनाए रखने में सक्षम नहीं रह गए थे। ऐसे में ये कॉलोनीज एक एक करके आजाद होती गईं। इन कॉलोनीज के आजाद होने के बाद अमेरिका को बगैर किसी रिस्ट्रिक्शन के नए आजाद हुए देशों में एक बड़ा बाजार उपलब्ध हो गया। इस दौरान अमेरिका ने ज्यादा से ज्यादा देशों को कैपिटलिस्ट ब्लॉक में शामिल करने का प्रयास किया। थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में अपने अनुकूल इकोनॉमिक पॉलिसीज बनवाने के लिए अमेरिका ने आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक में अपने इन्फ्लुएंस का जमकर इस्तेमाल किया। आइए अब हम देखते हैं कि कैसे Marshall Plan ने अमेरिकन वैल्यूज को वर्ल्ड स्टैंडर्ड बनाकर अमेरिका को सॉफ्ट पावर के रूप में पेश किया। Showcasing US soft power. Marshall Plan द्वारा दी गई आर्थिक सहायता के साथ ही American social and artistic values का भी यूरोप में प्रसार हुआ। जिस तरह Marshall Plan ने यूरोप के इकोनॉमिक रिकंस्ट्रक्शन में हेल्प की थी, उसी तरह हॉलीवुड की फिल्मों में भी अमेरिका को वर्ल्ड सेवियर के रूप में दिखाया जाने लगा। इन फिल्मों में अमेरिका को freedom of speech, free will, entrepreneurship और डेमोक्रेटिक वैल्यूज के रक्षक के रूप में दिखाया जाने लगा। कोका कोला, पेप्सी जैसे सॉफ्ट ड्रिंक्स और मैकडोनल्ड्स फास्ट फूड रेस्टोरेंट आदि का यूरोपियंस की फूड हैबिट्स पर गहरा असर पड़ा। अमेरिकन कंज्यूमरिज्म का यूरोप पर भी गहरा प्रभाव पड़ा। प्रोडक्शन बढ़ने के साथ साथ यूरोपियन सोसाइटी में भी कंज्यूमरिज्म में वृद्धि हुई। इन सब का कलेक्टिव इफेक्ट यह हुआ कि अमेरिकन वैल्यूज वर्ल्ड स्टैंडर्ड बन गई, जिन्हें अमेरिकन्स द्वारा पूरे विश्व में प्रमोट किया जाने लगा। कंक्लूजन।
Marshall Plan को अमेरिका फर्स्ट पॉलिसी के सबसे पॉजिटिव एग्जाम्पल्स में से एक माना जाता है। ट्रूमन और मार्शल का मानना था कि यदि जल्द ही वेस्टर्न यूरोप की वीक इकोनॉमी का रिकंस्ट्रक्शन नहीं किया गया तो जनता का लिबरल डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट से विश्वास उठ जाएगा और यूरोपियन जनता पॉपुलिस्ट अथॉरिटेरियन रेजीम को तरजीह देने लगेगी। ऐसे में अमेरिका के सबसे महत्वपूर्ण ट्रेडिंग पार्टनर्स और इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक एलाइज के कमजोर होने पर अमेरिका की खुद की सुरक्षा प्रभावित होगी। Marshall Plan द्वारा मिली आर्थिक सहायता से वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज में इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आई और नेटो के रूप में कलेक्टिव सिक्योरिटी की गारंटी मिलने से इन देशों में सोवियत रूस के विस्तार को भी रोकने में सफलता मिली। इस प्रोग्राम के सफलतापूर्वक संचालन के बाद ग्लोबल इंस्टीट्यूशंस और ग्लोबल इकोनॉमिक स्ट्रक्चर में अमेरिकन इन्फ्लुएंस में वृद्धि हुई। 1948 के बाद United Nations, World Bank, International Monetary Fund जैसे ग्लोबल इंस्टीट्यूशंस की पॉलिसी मेकिंग में अमेरिका ने डिसाइसिव रोल प्ले करना शुरू कर दिया। ये सभी इंस्टीट्यूशंस विश्व के अन्य देशों को फाइनेंशियल और डेवलपमेंट असिस्टेंस एंड सर्विसेज उपलब्ध कराते हैं। इस तरह ग्लोबल वर्ल्ड ऑर्डर के रूल्स एंड रेगुलेशंस अमेरिकी इंटरेस्ट को ध्यान में रखकर बनाए जाने लगे। इंटरनेशनल ट्रेड में डॉलर को वरीयता मिलने की वजह से यूएस डॉलर एक ग्लोबल करेंसी के रूप में उभरा और अधिकांश देश अपना फॉरेक्स रिजर्व यूएस डॉलर में रखने लगे, जिसके परिणाम स्वरूप अमेरिका की इकोनॉमिक एंड फॉरेन पॉलिसीज अन्य देशों की इकोनॉमिक एंड फॉरेन पॉलिसीज पर भी असर डालने लगी। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अपने long term economic and strategic interest को देखते हुए अमेरिका द्वारा Marshall Plan की शुरुआत की गई थी और इसका सर्वाधिक लाभ भी अमेरिका को ही मिला। इस प्रोग्राम ने वेस्टर्न यूरोप और अमेरिका के common economic and geopolitical interest को एक सूत्र में बांध दिया था। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।